हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाएँगे makeup पाउच और बहुत ज़्यादा स्पेस वाला और बनाने में भी आसान। तो उसके लिए मैंने ये एक ही पीस ले लिया है फैब्रिक का। हम एक ही पीस से ये बनाएँगे। तो मैंने इसका मेज़रमेंट लिया है 15 बाय 22 इंच। अभी जो 15 इंच है वहीं से हमें इसे फोल्ड करना है। पहले इस तरह से 15 इंच है वहाँ से फोल्ड करना है। और ये देखिए, ये खुला पार्ट है और ये बंद है, तो जो खुला है वो अपने सामने की तरफ रखना है। और वहाँ पे कोई एक कॉर्नर ले लीजिए, वहाँ पे हमें 3.5 इंच का एक बॉक्स बना लेना है। 3.5 इंच बाय 3.5 इंच का इस तरह से ये बॉक्स बन गया। अभी उसके ऑपोजिट साइड, उसके सामने की साइड में भी हमें लंबी 3.5 इंच की एक लाइन बना लेनी है इस तरह से, और वो लाइन हमें 10.5 इंच तक बना लेनी है। ये देखिए, यहाँ से हमें 10.5 इंच का मार्क लेना है, करना है मार्क, और फिर इस साइड 3.5 इंच। तो इस तरह से हमें इसका शेप दे देना है और फिर यही नाप से हमें कट कर लेना है। जो हमने साइड में अभी ये दो ड्रॉ ड्रॉ किए ना, वो हमें कट कर लेने हैं। कट हो गए तो ये कुछ हमारा इस तरह से दिखेगा। अभी हम इसका बीच का सेंटर मार्क निकालेंगे, तो ये पहला ऊपर की साइड आएगा, तो ये हिस्सा में पहले हम सेंटर का मार्क निकालेंगे और यहाँ पे उसके सामने वाले साइड में भी सेंटर का मार्क कर लेंगे। और फिर हमने जो साइड में से कट किया है ना, वो हम फैब्रिक यहाँ पे लगाएँगे। तो उससे पहले यहाँ पे हमें दोनों साइड लाइन बना लेनी है और वहाँ पे 2 इंच पे मार्क कर लेना है इस तरह से। 2 इंच पे टोटल 3 मार्क होंगे। दोनों साइड सेम इसी तरह से करना है। और जो साइड में से हमने कट किया है वो फैब्रिक हम यूज़ करेंगे ताकि हमारा वो भी वेस्ट ना जाए। तो ये मैंने फैब्रिक ले लिया जो साइड से कट किया है। अभी इसमें अगर आपको जॉइंट लगाने की ज़रूरत पड़ती है तो लगाइए, नहीं तो लगभग ऐसे भी हो जाएगा। तो अभी इसे मैं जॉइंट लगा रही हूँ, तो यहाँ पे स्टिच कर लेना है, फिर उसे उल्टा रख के इसके ऊपर कर लेनी है टॉप स्टिच। अभी ऊपर की कोई एक साइड ले लीजिए और वहाँ पे कर लीजिए स्टिच, और दो बार फोल्ड करना है इसे और स्टिच कर लेना है। तो दोनों साइड एक एक साइड हमने ये स्टिच कर लिया। और अभी ये स्ट्रिप में हम 2.5 इंच पे इस तरह से मार्क कर लेंगे। दोनों पीस में हमें सेम यही नाप लेके इसमें मार्क कर लेना है। अभी ये वाला पीस में भी हम 2.5 इंच पे इस तरह से मार्क कर लेंगे।
और फिर ये है ना, हम उसमें मैच करेंगे। तो ये स्ट्रिप हम इधर जॉइंट करेंगे और ये दूसरी स्ट्रिप है वो इधर। जैसे ये स्ट्रिप अटैच कर रहे हैं, वैसे ही उसके सामने वाली स्ट्रिप को अटैच करना है। तो देखिए, यहाँ से हम स्टिच करना चालू करेंगे। तो पहले जो टू इंच का और टू पॉइंट फाइव इंच का मार्क किया है, उसे मैच करना है और बीच में एक एक प्लीट्स लेती जानी है और यहाँ पे ये अटैच कर लेना है। जो हमने पार्ट जॉइंट किया वो एक्स्ट्रा आ रहा है तो उसे कट कर लीजिएगा, अगर आपने जॉइंट किया है तो। तो ये देखिए मैंने सिलाई करके इसे कट कर लिया। अभी इस साइड हम पलटेंगे और यहाँ पे स्टिच करना चालू करेंगे। तो यहाँ से स्टिच करेंगे तो नीचे की साइड जो वन टू इंच पे जो मार्क किया था उसके ऊपर की साइड हमें स्टिच कर लेना है। तो ये पॉकेट बनाना है इस तरह से। मैं आपको सिलाई करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने स्टिच किया, अभी जो टू इंच का मार्क आया उसके ऊपर इस तरह से सिलाई चला लेनी है। जहाँ जहाँ टू इंच का मार्क आता है वहाँ पे हमें इसके ऊपर सिलाई चलाते जानी है और इसे बीच में अलग अलग पॉकेट बना लेने हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये स्टिच कर लिया। तो ये देखिए एक, दो, तीन और चार पॉकेट बन गए हमारे। वैसे ही सेम सामने की साइड हमें ये स्ट्रिप अटैच कर लेनी है। तो ये देखिए ये स्ट्रिप अटैच हो गई। अभी हम यहाँ पे स्ट्रिप अटैच करेंगे दूसरी, उसका, इसके लिए मैं अलग से कपड़ा लूँगी। अगर आपको ये पॉकेट नहीं बनाना है तो नहीं बनाएँगे तो भी चलेगा। मेरे पास ये कपड़ा था तो मैंने इसका यूज़ कर लिया है। तो और ये मेज़रमेंट लिया है four point five inch by ten inch का। तो और ये ओनली फैब्रिक है, इसमें कुछ भी मैंने अटैच नहीं किया है। और इसका सेंटर मार्क दोनों साइड निकाल लेंगे और फिर जिप ले लिए, जिप लिए मैंने एट इंच की और अभी इसमें भी हम सेंटर मार्क निकालेंगे। और जो हमने पीस लिया है उसमें ये जिप अटैच करेंगे तो सेंटर को मैच करेंगे और जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है उसे हम प्लीट्स ले लेंगे। तो दो प्लीट्स आएगी हमारी और ये टुकड़ा हमें जिप में अटैच कर लेना है। ये देखिए अटैच हो गया। अभी उल्टा करके यहाँ पे कर लेंगे टॉप स्टिच। टॉप स्टिच भी हो गई, अभी रनर एड कर लेंगे। रनर एड हो गया तो फिर अभी ये जो सेंटर है यहाँ पे हमने सेंटर मैच किया, उसके ऊपर इस तरह से रखेंगे। यहाँ पे हमने प्लीट्स लिए, उसके सामने की साइड ही हमें प्लीट्स ले लेनी है और स्टिच कर लेना है। स्टिच हो गया, बाद में ये पीस इस तरह से चारों तरफ़ सिलाई करके जोड़ लेना है। मैंने यहाँ भी दो छोटी छोटी प्लीट्स ले लिए ताकि पॉकेट हमारा ज़्यादा स्पेस वाला बने। और अभी ये साइड जो लंबी साइड है वहाँ पे हम 3.5 इंच पे मार्क करेंगे और अंदर की पीस के अंदर की तरफ़ जाते हुए दो इंच का मार्क कर लेना है। ऊपर से हमें 3.5 इंच का और अंदर टू इंच का। और यहाँ पे करेंगे हम हैंडल अटैच। तो हैंडल ले लिया है मैंने 10.5 इंच का। उसके लिए मैंने four by ten point five inch का फैब्रिक लिया था। डबल फोल्ड करके इसे रेडी कर लिया। और अभी ये स्ट्रिप हम इधर लगाएँगे जहाँ पे हमने टू इंच तक मार्क किया था, वहाँ तक ही हमें सिलाई करके ये बेल्ट अटैच कर लेना है। तो ये अटैच हो गया। बाद में हमें ये जो इसके सामने की साइड वाला हिस्सा है, उधर हमें दो पार्ट में यहाँ पे स्टिच कर लेना है। ये देखिए, ये यहाँ पे स्टिच करना है। अभी यहाँ पे स्टिच नहीं करना है, बाद में हम स्टिच करेंगे। यहाँ पे पहले हम यहाँ जिप अटैच करेंगे। तो जिप ले ली है मैंने twenty two point five inch की और ये जिप को इस तरह से उल्टा रखेंगे और यहाँ पे स्टिच करते जाएँगे तो पूरा जो सामने वाला हिस्सा है वहाँ तक इसमें स्ट्रिप अटैच कर लेंगे। स्ट्रिप अटैच हो गई तो इसके ऊपर हम कर लेंगे अभी टॉप स्टिच। याद रखिए जो सामने हमने 3.5 इंच बाय 3.5 इंच का बॉक्स कट किया था वो हमें पहले जॉइंट करना है और बाद में जिप अटैच करनी है। जिप अटैच हो जाएगा, बाद में हम कर लेंगे रनर एड। दोनों साइड से एक एक रनर एड कर लिया और यहाँ पे जो सेंटर मार्क किया था हम वो जिप के ऊपर भी सेंटर मार्क कर लेंगे। और अभी ये सेंटर मार्क और जिप का जो सेंटर है वो दोनों मैच करेंगे और पिनअप कर लेंगे। फिर यहाँ से स्टिच करना चालू करेंगे तो जिप के ऊपर स्टिच करेंगे और जो देखिए ये जो बीच का हमारा सेंटर है वो दोनों मैच हो रहा है। तो इसी तरह से मैच होना चाहिए और सामने की साइड तक हमें स्टिच करके इसे रेडी कर लेना है। यहाँ भी हमें स्टिच कर लेना है। तो पूरे में ये स्टिच करके हो गया और अभी जिप को ओपन करके इसे कर लेंगे हम सीधा। सीधा हो जाएगा। बाद में जहाँ जिप है ऊपर की साइड वहाँ पे हमें यहाँ से सिलाई करना स्टार्ट करना है। यहाँ पे टॉप स्टिच कर लेनी है। तो इस तरह से जिप को दबाते हुए पूरे में जितने में जिप है वहाँ तक हमें इसमें टॉप स्टिच कर लेनी है। तो ये देखिए ये टॉप स्टिच हो गई। तो बाद में हमारा पाउच बनके रेडी हो जाएगा। ये हमारा पाउच बनके रेडी हो गया है, जिसमें अंदर की साइड बहुत सारे पॉकेट बनाए और बाहर की साइड से भी ये अच्छी तरह से फिनिशिंग में रेडी होके तैयार होता है। तो ये देखिए अंदर की साइड भी कितने सारे पॉकेट बने। मैं अपना सब सामान आपको ऑर्गेनाइज करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारी लिपस्टिक रख दी, यहाँ पे मैंने नैन पॉलिश रख दी और बीच में मेकअप का जो सामान है वो रख दिया और जो साइड में जिप वाला पॉकेट है उसमें मैंने अपने कान के इयरिंग्स, और अंगूठी वगैरह उसमें रख दिए। तो हम अपना सामान सब इस तरह से अलग अलग रख के इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये बनाने में भी बहुत आसान है और बन भी जल्दी जाता है। और इसका फाइनल मेज़रमेंट है, ये चौड़ाई में है 7.5 इंच और इसे भी 7.5 इंच है और हाइट इसकी 4.5 इंच है।
और अंदर का एक पॉकेट मैं आपको दिखाना भूल गई थी तो ये देखिए मैंने सारी अपनी इयरिंग्स सब इसमें ऑर्गेनाइज करके रखी है। आपका कोई कीमती सामान है और आप सेपरेट रखना चाहते हैं तो ये जिप वाले पॉकेट में आप रख सकते हैं। तो ये ऑर्गेनाइज़र आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये बनाने की भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, कैसा बनता है वो भी कमेंट कीजिएगा मुझे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। चलो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।